फक्त पूरण मल के किस्से की रागनी मौसी ने जूटा मौसी ने जूटा आरोप लगा दिया राजा ने भी कतल करने का जल्लादो को हुकम दे दिया कि जल्लादो जिस तरह का काम पूरण मल ने अपनी मौसी के साथ किया है इसे जिंदा नात रहना चाहिए काट पीट के जलाद कुए के अंदर गेर देते हैं जंगल में ले जाके पूरणवल को उधर से गुरु गोरखनाथ का डेरा आया हुआ है प्यास लगती है संतों को एक सेवक को कुआ के उपर गुरु गोरखनाथ ने भेज दिया कुआ के अंदर जैसे ही डोल डाला कुआ के अंदर जैसे ही डोल डाला देखता क्या है के एक कटी हुई लहास कुए के अंदर पड़ी हुई है अपने योग बल से गुरु गोरखनाथ ने उस लहास को समर्थ कर दिया और पूरन अमल जब समर्थ हो गया तो दोनों गुरु चेला की यहां पर बात है पूछते हैं गुरु गुरु पूछते हैं के तुम कान हो कहां से आए हो और जहां से आए हो वहां लोट जाओ क्योंकि मैंने तुमको समर्थ कर दिया है दोनों गुरु चेला की बात है गुरु कहते हैं घर जाने के लिए और चेला कहता गुरुजी तेरे साथ चलूँगा किस तरह से सवाल जवाब होते हैं साथी जली मत पूछा महाराज आज मेरी रंच से भरी कहानी अच्छा शाल भान के अपूर अनमल मेरी शाल गोट रही जाए तू राजा की अउलाद है कोई बात हो गई होगी अपने परिवार से कोई किसी तरीका का अगर शाल कोट वापस नहीं लोटोगे तो कोई दूसरा बेटा भी नहीं है राजा के तो तुमसे मैं निवेदल करता हूँ जीवित मैंने कर दिये हैं पर जाकर के कोई बात गल्ती होगे यहो तो छमा मांग के अपने घर पहुच और क कोई बात फर भी कहनी है तो कहे शाबाजन दूसरा भाजन करूर गुरोग सावाद मुझे यर कोई दिलाना चहिए मुझे चाप पूरण मले घर अपने माबाब न दिलाना चहिए महचद करोरे चद्वरी किसे और कोई लाना चहिए चाप पूरण मले घर अपने माबाब न दिलाना चहिए माबाब न दिलाना चहिए माबाब न दिलाना चहिए करना नेव फकीरी बाड़े का ए नई फकीरी फिर क्या मतलब अपने और पिराणे का पिराणे का वैं सब का भला ज़कीर करे और सामहरी गुड़े का ए का ए पेतर दी बेर हमको होडा पेतर दी बेर हमको होडा फुटब का वीला ना चाहिए जिस घर में पूरण सापूत उड़े उट मठी लाना चाहिए उट मठी लाना चाहिए और कोई हिलाना चाहिए जापूरण मने घर अपने मापावगा गिलाना चाहिए बाबाब का गिलाना चाहिए भाईया फटा सिंद परदान जी नई रूका गया उन पर पान पान सो रुपया दोनों जोड़ी में दे रहे हैं और गुरुचे लागे अगर टकल ठीक बैठ रही हो तो जोड़ार ताली कसके हो जाने चाहिए चलिए तो जोड़ार चाहिए करम करेका दंड मिलेगा करम करेका दंड मिलेगा वेद सास्तर साफ लिके वेद सास्तर धरम का रस्ता लिखे जो इस वर आप लिखे थरम राज इस वर का नाजर मिलसन के नहीं खिला पे लिखे यह करामात यह करामात हो साथ हूं मैं जो करातवा कि मिलेगा यह करामात हो साथ हूं मैं जो खतावार को मिलेगा जिसमें पेटेंगा खून पका वो पापती लाना चहिए और साथू से वक साथू से वक सहू कार का सुभान सी लाना चहिए सुहान सी लाना चहिए पजन करो आजया करो किसे और कई हिलाना चहिए माबाब का गिलाना चहिए माबाब का गिलाना चहिए मानस खानी दाइन पुतावे मानस खानी दाइन पुतावे नूना दे बेटे खानी बेटे खानी तू नूना दे का गिला कर रहा क्या गुरू जी तेरी मौसी ने दोस लगाया ने तेरे उपर उसकी वज़े से आज मेरी आहलत हुई है तू यह मत समझे का नूना दे ऐसी बैठी होगी यह लड़की दीखरिये सामने बैठी हुई सुबा इनके चहरे चमक रहे जब इस्टेज गो उपर आई और अब ढ़ली तेरी मौसी के साथ भी ऐसी हो रहा होगा कह जल दीवता बढ़ जागी उसका सुभा बतलगा होगा ढ़लके जोबन का पानी मैं जाण गया वह मेरी ओरता इबलक भी को ना जानी संत बुरा अर संत बुरा ना माना करते सहजा भली बुरी मानी सहजा भली बुरी मानी पूरा नमल मेरी बात मांजा रीतु तू भी मांजा मेरी बात थड़ दे गुरू जी बात आपकी किस तरे मांजाओं जो फूल एक बार डाली से लग हो जाता है वो दुबारा उस डाली में नहीं लग सकता है। अगर ये तेरी बास्त होती तो तू जो फूल रूपी पूरण वाला है तेरे टुकडे टुकडे पड़े हुए थे कुए में ये एक नहीं होते जब भगवान चाहता है ना तो टूटे हुए फूल को भी डाली से जोड़ देता है एक बार जोड़दार ताली भाईया मैं कच्चा फूल तोड़ के गिरा नहीं बाग मैं फेर लगे और फेर लगे और जिस पे करपा संत करें हर काम बढ़े न दे लगे हर काम बढ़े न दे लगे मैं शाल कोड मेहना जाओ ना अच्छी मबना मेरे लगे तू याद करें मैं वही मिलू जब तिरे नाथ की तेर लगे हर कहर गुनाथ गान की खातर कहर गुनाथ गान की खातर कच्चा चेला ना चाहिए कहर गुनाथ गान की खातर कच्चा चेला ना चाहिए पर मेरी भी सुला चेला चेला तो तू पक्का है और पक्का ही बनागा पर एक पक्के चेला को भी सला दे रहूं दे दू सला जल कर सल करें कहर गुनाथ गान की खातर कच्चा चेला ना चाहिए अर जाना हो लहदारी का जाना हो लहदारी का बेतार सुली ना चाहिए बेतार सुली ना चाहिए पजन करो ले अपर उप्षवा नर कोई हिला ना चाहिए ना पूरण मले घर अपने ना बाप ना गिल ला ना चाहिए ना बाप ना गिल ला ना चाहिए